Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे पथरी के कुछ घरेलू उपचारों के बारे में। तो शुरू करते हैं। पिसा हुआ आंवला और मिश्री समान मात्रा में मिलाकर दो चम्मच दो बार लंबे समय तक पानी के साथ फेंकी लेने से पथरी निकल जाती है। खीरे का रस पथरी में काफ़ी लाभदायक है। इसका रस 250 ग्राम दिन में नित्य तीन बार पीना चाहिए। पेशाब की जलन, रुकावट और मधुमेह में भी ये लाभदायक है। इसका रस पीने से पेशाब की जलन दूर होती है। यह मूत्राशय की पथरी में अधिक लाभ करता है। खीरे के रस को गर्म करके पीने से गुर्दे के दर्द में बहुत आराम मिलता है। एक या दोनों गुर्दों में पथरी होने पर केवल आलू खाते रहने से बहुत लाभ होता है। पथरी के रोगी को केवल आलू खिलाकर और बार-बार अधिक पानी पिलाते रहने से गुर्दे की पथरी और रेत आसानी से निकल जाती है। आलू में मैग्नीशियम पाया जाता है जो पथरी को निकालता है तथा बनने से रोकता है। एक गिलास पानी में एक नींबू निचोड़कर सेंधा नमक मिलाकर नित्य सुबह शाम एक महीना पीने से पथरी पिघल कर निकल जाएगी। नींबू में नमक भरकर चूस सकते हैं। नींबू में पोटेशियम साइट्रेट होता है जो पथरी को बनने से रोकता है। मूली में क्षारता इतनी है कि यह पथरी को भी गला देती है। पत्तों सहित मूली का रस निकालकर एक गिलास रस में एक नींबू, चौथाई चम्मच काली मिर्च मिलाकर नित्य प्रातः पिएं। मूली लंबे समय तक जब तक मिलती रहे सेवन करते रहें। मूली व इसके पत्तों में पथरी निकालने के गुण हैं। पालक का रस एक कप तथा नारियल का पानी एक कप, दोनों को मिलाकर पंद्रह दिनों तक नियमित रूप से पिएं। इससे पथरी आसानी से निकल जाएगी। बथुआ पथरी होने से बचाता है। इसके पत्तों का कच्चा रस अधिक लाभदायक है। बथुआ उबाल कर निकाला हुआ पानी भी पी सकते हैं। बथुए की सब्जी में स्वादानुसार पुदीना डालकर नित्य दो बार खाने से पथरी आसानी से निकल जाती है। 10 ग्राम इलायची के दाने, 10 ग्राम शिलाजीत तथा 6 ग्राम पीपल सबको पीसकर चूर्ण बना लें। फिर इसमें 25 ग्राम मिश्री पीसकर मिलाएं। अब एक एक चम्मच की मात्रा में यह चूर्ण सुबह शाम पानी के साथ सेवन करें। इससे पथरी आसानी से निकल जाएगी। दो करेलों का रस तथा एक कप छाछ मिलाकर नित्य दो बार पिएं और ये जब तक पिएं तब तक कि पथरी न निकल जाए। दो गिलास पानी में 30 ग्राम मूली के बीज उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो बीजों को छान कर दिन में दो बार पिएं। इससे पथरी आसानी से निकल जाएगी। Okay friends, thanks for watching this video.